मैं एक्चली थोड़ा सा लेट हो गया चिले सौरी भाई हम दोनों ही जाएगा आज ज्यादा आदमी नहीं है किशोर और मैं यह इसका बसंदी है और यह हमार बसंदी तो चलो फिर लट्स गो अधियो शुरू करने से पेले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर अभी जब अधियरी चैनल तो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और राइट हैं साइड में जो बेल का आइकॉन है इसको भी फ्रेस करके फूफ थोड़ा पुन्ने कमा अधिये तथास तो अधिया ओसम आसाम में फिर से आप सभी को स्वागत करते हैं एक नए वीडियो के साथ आज का वीडियो जो है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दुनिया का सबसे बड़ा शिव लिंग जो की नोगाओं में स्तीत है अधिए हमारी बाइक है यह गनेश मंदीर है यह किशोर है वह इसका बाइक है और हम लोग यहाँ पुजा कर रहे है चलो जब भी हम लोग एक साथ आते हैं तो इम प्रुभीों और हम लोग यहाँ पुजा सबनार तो अभी हो गया तो यहां से निकलेंगे आप लोग डायरेक बॉर्ड लार्जेस्ट शिवली तो आप लोग देखने के लिए जरूर एक्साइटेट होंगे मैं भी बहुत एक्साइटेट हूँ बहुत दीन का प्लानिंग था आज फॉर्चुनेटली जाके साकार होने जा रह हम लोग अभी थोड़ा सा हलका होने के लिए रुक्यत है हलका हो लिया तो यहां से और कितना किलिमेटर होगा सतर असी किलिमेटर हो सकता है आज बहुत फोग गिर रहा है इसलिए अच्छा भी लग रहा है और मेरा बाइक में 24 डिग्री सेल्शियस अभी दिखा रहा है तो ठंड है भी एक साल बाद आज का ट्रिप मार रहे है तो इसलिए बहुत जादा एक्साइटेट है अभी हम लोग जागीरोट पेपर मिल के ऊपर से क्रॉस कर रहे हैं ये पेपर मिल काफी सालों से बंद पड़ा हुआ है समझ नहीं आ रहा है ये लोग कैसे चल रहे है जो अभी शायद बहुत क्वार्टर अभी भी खाली है बंद है जंगल ओ गया है आप लोग देख सकते ह में को में ruq движे करता हो कि जल से जलते इन लोगों का कुछ करें नहीं तो जीते जी मत अब है हम लोग करते से वाधम हम लोग एक बढ़िए चीज से कमहां है आपको भी दिखाना चाहता था इसलिए हे यहां बाहिक रुकायाव। विस्वा जूरी कोरोना भूट रोणो है और जो यह प्रोटान बीमारी है उससे लड़ने के लिए हम लोग को बोला गया यह आपको लिखा गया यह में यह और यह कोरोना यह तोडने नहीं दिया जलाय नहीं गया है घ्रकाएं इसलिए यहां पे देखने के लिए रुकाएंसे पहली है पता नहीं कितना दिन रहेगा अगर आप Colds तो डेफिनिटली आप लोगो देखने को जरूर मिलेगा वेलकम टू श्री श्री महामृतुन जय मंदिर देखने देखने हम लोग के डेस्टिनेशन की और बढ़ रहे हैं और जादा टिस्टेंस नहीं है यहां से लगबंग देड़ी कि निमीटर जाने के बाद महामृतुन जय टेंपल तक पहुंच आएंगे कि फाइनली हम अभी डेस्टिनेशन तक पहुंच चुके हैं 27 से लेके आपका पांच मार्च तक आपको गाड़ी अंदर अलाव नहीं करेगा और यहां पर आपको पार्किंग करना पड़ रहा है यहां पर हम लोग पार्किंग है अगर आप लोग आते तो यहां पर फर्स राइट हैं साइड में आपको पार्किंग करने का मौका मिलेगा और यहां पर भेया लोग रहेगा यह टिकेट का प्रैस कितना है अच्छा यह टू विलर का 20 रूपीज करके और फोर विलर का 60 50 रूपीज है महाम रित्युन जय टेंपल जो है यहां पर 27 से लेके 8 मार्च तक यहां पर एक फुजा होगा यग्य होगा शायद बहुत दूर से देख रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा शिबलिंग आप लोग देखके शॉक्ट हो जाएंगे कि यह कितना बड़ा है वेरी वेरी बीटिफुल और यहां पर बहुत सारे आदमी आये हैं तो मैं आप सभी को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो चलिए देख लीजी जाएंगे तो यह मंदीर 2004 में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करें 2021 में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होके अभी आप लोगों के सामने है यह चार सो पंडीते सब साउथ इंडिया से बिलोंग करते हैं और यभी पूजा करने के लिए यहां पे आए आए हुए है तो गाइस यही था दुनिया का सबसे बड़ा मैनमेड शिवलिंग महामृत्वुन जय टेंपल इन असाम नोगाउं अगर आप लोग असाम आते हैं नौर्थ इस्ट आते हैं नौर्थ इस्ट में विजिट करते हैं तो नोगाउं में आके यह टेंपल विजिट करना मत भूलिया 126 फीट हाइट के यह शिवलिंग इस्टाबलिश्ट है नोगाउं के भेर भेरी गाउं में और यह जगा खोज करने वाले व्यक्ति के नाम है आचारिया स्री स्री प्रिवुगिरी महाराज Unfortunately 2019 में वे परलोप्त प्राप्त हो गए वे गुजर जाने के बाद हिमंत विश्वश्वर्मा का एक करोर रुपे डोनेशन से बाकी सब काम कॉंपलिट किया गया है और इसलिए श्री श्री महा मृत्तुन जय सेवा स्रम का वो चेर्मेन बने गए है और 400 पंडितों द्वारा फूरे रिती रिवास से ये मंदिर स्थापना किया जाएगा प्रवारा जल को का वोह से ये स्कैना का एक ये मंदिर स्कूफ द। कर वोपसरी कता है और का वोद्वश्वर्मा को किया ग। प्रवारा नतला की सै Register, कि ज问 लिए Łगए 것은 जने की सैना जा मैं स donेक्ना ह। हाट लाक है अभी अंदर नहीं घुछ सकते हैं यहां पे पुछा तो उन लोगों ने बोला कि चारतारीके बाद ही यहां पर आप एंटर कर सकते अंदर में अगर आप लोग आना चाहते हैं तो तो चारतारीके बाद ही आप लोग आई है ताकि अंदर आप लोग एंटर कर सेंगें यह यह मंदिर बनाने के लिए इस गाउं का बहुत ही बड़ा हिस्सेदारी है गाउं वाले अपने अपने जमीन डोनेशन में दे के स्रीश्री महामरित्तुन्जे मंदिर बनाने के लिए जो योगदान दी है वो सदेव याद किया जाएगा अब यहां से अभी हम लोग को प्रशाद खाने के लिए बोला है तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं अब अबनार कैसा है टेस्टी है ना आप लोग बिलीब नहीं करेंगे यह बहुत बढ़िया एक नजारा है अनफॉर्चुनेटली मैं सामने से जाके आपको दिखाने ही पाया गाइज वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बोलिये अच्छी लगे लाइक कमेंट शेर एनिधिंग यू कैन दू दैट नेक्स वीडियो मैं जरू मिलेंगे तिल दैन जै हिंद बंदे मातरम एं जोई आई हों बाबाई बाई कर दो